Hello friends, welcome back to my channel. मेरा चैनल पसंद आए लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। तो देखिए मैं अपने घर में कुछ काम करवा रही हूँ। एक तरफ आपने देखा होगा मेरे एक छोटी फाटक लगी हुई है और इधर बड़ी फाटक लगवा रही हूँ मैं। आने जाने में भी काफ़ी दिक्कत होती है और वास्तु के हिसाब से भी सही नहीं था, तो बस मैं यहाँ फाटक का काम करवा रही थी। बीच में एक पेड़ था, उसकी जड़ अंदर तक लगी हुई, इस वजह से हमारे यहाँ काम में बहुत दिक्कत आ रही थी और काफ़ी टाइम भी लग रहा था। पर क्या कर सकते हैं, काम तो करवाना ही था। तो देखिए बस इस तरह से मैंने काम करवाना शुरू कर दिया और उसके बाद ही भैया लोग काफ़ी डिले कर रहे थे इस काम को। और मेरे घर में शादी थी तो मुझे वहाँ भी जाना था। तो देखिए मैंने सारी दुल्हन की जो देने की पोशाकें होती है वो पैक करके रख ली है और बाद में उसे एक ट्रे में अच्छे से डेकोरेट करके रखेंगे। और इधर ये जो दुल्हन की पोशाक होती है फेरों वाली, वो मैं रेडी कर रही थी। इसके साथ में काफ़ी चीज़ें लगती है, सो मैं एक टोपली में इसे पैक रखते जा रही थी ला ला करके, क्योंकि अगर एक भी चीज़ रह जाती है ना तो बहुत दिक्कत आती है। सो मैं सारे सामान रख रही थी एक ही जगह पर इकट्ठे करके। और ये कुछ चूड़े मैं अपने लिए लाई थी, तो काफ़ी सुंदर और रीज़नेबल रेट में मिल गए थे मुझे। वहाँ से हम लोग गांव आ गए थे और देखिए गांव में काफ़ी तैयारियां करनी थी और समय हमारे पास बहुत कम था। तो मैंने आ, कुछ मटके थे मेरे बड़े वाले भाई की शादी में आ, जो यूज़ हुए थे उन्हीं को रीयूज़ कर रहे थे हम लोग और उसी को कलर कर लिया मैंने। उसके बाद देखिए पापा इस पर पेंटिंग कर रहे थे। पापा बहुत सुंदर पेंटिंग करते हैं, आ, तो बस इस पर कर लिया। और इन जो कलश रहते हैं ना ऊपर छोटे छोटे रखते हैं मटकों के ऊपर, गणेश स्थापना में ये यूज़ आते हैं। तो बस इस पर इस तरह से आ, नाम वगैरह डेट सब डाल दिया था और काफ़ी सुंदर लग रहे थे रेडी होने के बाद में। इधर टेंट वगैरह भी आ गया था, देखिए सबने अपना अपना काम शुरू कर दिया था। तो मैंने सोचा चलो मैं भी अपना काम शुरू कर लेती हूँ। तो कुछ पल्ले में सामान जाता उसकी पैकिंग करनी थी मैंने। देखिए पहले पैक कर लिया था, मैं वीडियो लेना भूल जाती हूँ क्योंकि बहुत काम रहते शादी में, तो याद भी नहीं रहता कि वीडियो लेनी है। तो बस जब याद आया तब मैंने वीडियो शुरू कर दी थी। और ये फूल वगैरह इस पर लगाना बाकी है अभी, और अभी तो काफ़ी पैकिंग करनी है। ये देखिए ये पड़ी है, इन सभी में पैकिंग करेंगे। बहुत सी चीज़ें रहती है जैसे गुड़ हो गया, चॉकलेट्स हो गई, आ, जो मेन मेन चीज़ है वो अभी मुझे करने बाकी है। और इधर ये ग्लू गन गरम कर रहा था हर्षित, तो इस पर मुझे ये वाली जो फ्लावर पड़ी है मैंने रेडी करके रखी है, बस यही लगानी है। तो लगने के बाद बहुत सुंदर लगते जा रहे। देखिए इस तरह से पैकिंग करी थी मैंने, जितना मुझे आता है मैंने रेडी कर लिया था और बहुत सुंदर लग रहे थे सारे। उसके बाद भी काफ़ी करने हैं मुझे, इक्कीस टोपली रेडी करनी थी। सो मैं थोड़े थोड़े करके करते जा रही थी जैसे जैसे टाइम मिलता जा रहा था। अभी देखिए ये इतनी और बाकी है, तो ये भी मैं कर लूँगी। काफ़ी सामान भी मैंने ला करके रखा हुआ है, तो ये बस ये सारा यूज़ करते जाऊँगी। और अभी मैं दुल्हन की जो पोशाक है वो रेडी कर लेती हूँ, क्योंकि फिर काफ़ी चीज़ें हैं करने को।
तो देखिए इस तरह से मैंने फ्लावर वगैरह लगा करके इसे रेडी कर लिया था, क्योंकि इसका सारा सामान जो होता है वो मैंने रख लिया था। फेरों में जितना सामान काम में लगता है वो सभी इस टोपली में रख लिया था, तो पैकिंग कर ली। और देखिए laganpur ka आता है शादी से पहले वो आ चुका था, दुल्हन के घर से आता है, ये भाई लेकर के आता है। तो बस इस तरह से देखिए आया है सारा और पैकिंग इसकी बहुत सुंदर करी गई है। पहले तो सिर्फ एक पुड़के में लगन का जो भी होता है वो लिख करके आ जाता था, लेकिन इस इस तरह से आता है अब। तो देखिए नंदी वगैरह होते हैं उसमें और इस तरह से पूरी पालकी बनी हुई होती है और ये जो दूल्हा रहता है उसके हाथ में जलाया जाता है। कहीं कहीं पर चाचा या कोई दूसरे लोग भी झेलते हैं, लेकिन हमारे यहाँ पर जो दूल्हा होता है वही लेता है इस तरह से। और सगा भाई नहीं हो तो कोई और भी आता है देने, ऐसा रूल नहीं है कि भाई ही आएगा। कई बार होता है कि भाई फ्री भी नहीं होते तो किसी और को भी भेजते हैं। और यहाँ पर इनके शायद बुआ के बेटे और वो कोई आए थे इस तरह से लेकर के, पंडित जी वहीं से आते हैं साथ में। और देखिए इस तरह से फिर पापा और वो गुड़ वगैरह खिला रहे थे और आपस में इस तरह से तो बहुत अच्छा लगता है। हमारे यहाँ पर अब शादी की तैयारियाँ शुरू हो चुकी है और दूसरे दिन से गणेश स्थापना है हमारे यहाँ पर।
पंचमंगलं लम्बोदरं शूर्पकर्णं
गजानन महाराज।